जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, आपका राशिफल लेकर हाजिर हैं। बात करेंगे सोमवार सात अक्टूबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो आइए राशिफल जानने से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज सोमवार सात अक्टूबर 2024, अश्विन शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, विक्रमी संवत दो हज़ार इक्यासी। आज का सूर्योदय छः बज के सत्रह मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त छः बजे होगा। बात करते हैं आज के आज के चंद्रमा के बारे में। तो आज चंद्रमा वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि वृश्चिक होगी। साथ ही आज ब्रह्म मुहूर्त बना हुआ है चार बज के उनतालीस मिनट से सुबह पाँच बज के अट्ठाईस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट से बारह बज के बत्तीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के छः मिनट से दो बज के बावन मिनट तक। आज के दिन अमृतकाल का समय रहेगा तीन बज के तीन मिनट शाम से लेकर शाम चार बज के अड़तालीस मिनट तक। आज रवि योग बना है दो बज के पच्चीस मिनट आधी रात से लेकर आठ अक्टूबर को छः बज के अठारह मिनट सुबह तक। आज सर्वार्थ सिद्धि योग है शाम सुबह छः बज के सत्रह मिनट से लेकर दो बज के पच्चीस मिनट आधी रात तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप किसी भी प्रकार के शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा सात बज के पैंतालीस मिनट सुबह से सुबह नौ बज के तेरह मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती है। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो सिंह राशि के दोस्तों, सिंह राशि के लिए आज का दिन महत्वपूर्ण रहेगा। आज आप कोई महत्वपूर्ण काम शुरू कर सकते हैं जो भविष्य में आपको लाभ दिलाएगा। आपके विरोधी और शत्रु आपसे आज ईर्ष्या कर सकते हैं, लेकिन आप किसी की परवाह किए बिना आज काम पर फोकस करेंगे और अपने रुके हुए कार्यों को पूरा कर पाएंगे। अगर आप जमीन जायदाद में कोई निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए दिन अच्छा रहेगा। आज आप दीर्घकालीन निवेश से अच्छा लाभ उठा सकेंगे। लोहा और पावर सेक्टर में निवेश करने से आज के दिन आपको बचना भी चाहिए। आज खर्चों को नियंत्रण में रखें और अपनी आय और व्यय दोनों में संतुलन बनाकर चलना होगा। आज कुछ काम आपकी सोच के विपरीत हो सकते हैं। कोई भरोसेमंद व्यक्ति आपको धोखा भी दे सकता है, इसलिए आज ऐसे लोगों से थोड़ा सावधानी बनाकर चलें। विदेश में व्यापार करने वालों को आज कोई शुभ समाचार मिल सकता है। संतान को अच्छा कार्य करते देख मन में काफ़ी प्रसन्नता रहेगी। आज आप दान के काम में भी कुछ धन खर्च कर सकते हैं। नौकरी करने वालों को आज अधिकारियों की वजह से कामकाज में थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही साथ ही सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है। धन प्राप्ति को धन प्राप्ति के आपको मार्ग मिलेंगे और आपके बैंक बैलेंस में अच्छी बढ़ोतरी होगी। आज के दिन अगर आप कर्ज लेना चाहते हैं तो वह आसानी से मिल जाएगा। बिजनेस के लिए कुछ निकट और दूर की यात्राएं भी कर सकते हैं। अगर संतान के विवाह में किसी भी प्रकार की बाधा आ रही है तो वह आज समाप्त होती दिखाई देगी। आप कोई नई प्रॉपर्टी, घर या दुकान आज खरीदने की योजना बना रहे हैं तो उसके लिए दिन अच्छा रहेगा। नौकरी में आज आपकी तरक्की देखकर आपके शत्रु आपसे ईर्ष्या महसूस करेंगे, लेकिन आज के दिन वो आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे।
साथ ही आज का दिन आपके लिए मजबूती लिए रहेगा। अगर कोई सरकारी कार्य लंबे समय से लंबित है तो वह आज कार्य पूरा हो सकता है और संतान के भविष्य से जुड़ा कोई फैसला ले सकते हैं। अगर आज किसी प्रॉपर्टी में निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो उसके लिए दिन अच्छा रहेगा। छात्रों को शिक्षकों का भरपूर आशीर्वाद मिलेगा। अगर किसी रिश्तेदार को पैसा उधार देने के बारे में विचार कर रहे हैं तो सोच समझ कर फैसला लें, क्योंकि उसके वापस आने की संभावना बहुत कम नजर आ रही है। नौकरी करने वालों को आज किसी दूसरी कंपनी से अच्छा ऑफर भी मिल सकता है। आज का दिन आपके लिए बेहतर रहेगा। आज का दिन सिंह राशि के जातकों के लिए व्यापार में प्रगति लाने वाला रहेगा। आज सामाजिक क्षेत्र में आपके संपर्क का विस्तार होगा और आपके मित्रों की संख्या भी बढ़ेगी। वैसे आज आपकी प्रसिद्धि और सफलता से लोग जलेंगे और आपके शत्रु भी आज आप पर हावी होने का प्रयास करेंगे। विद्यार्थियों की शिक्षा में आ रही बाधा समाप्त होगी। शिक्षा के क्षेत्र में जो सिंह राशि के जातक कार्य करते हैं उनको आज अच्छा और कुछ नया रचनात्मक करने का मौका मिलेगा। दिन के दूसरे भाग में आज आप पार्टी मनोरंजन का भी आयोजन कर सकते हैं। आपको आज बेहतर खान पान का आनंद मिलेगा और किसी अच्छी खबर से मन प्रसन्न भी रहेगा। तो सिंह राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। तब तक के लिए जय श्री राम।